नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित। मैं आपके लिए Digital Mentor में काफ़ी क्लासेस लेकर आता रहता हूँ regarding digital marketing, M S Excel, M S Office और इस तरह के काफ़ी tips and tricks. But हाल ही में सबकी रिकमेंडेशन पे और मेरे इंटरेस्ट से मैं यहाँ पे stock photography की YouTube ट्यूटोरियल्स और अडोबी के इलस्ट्रेशंस और करेक्टर एनिमेटर भी हम लोगों ने अभी यहाँ पे शुरू किया है। ठीक है, तो ऐसी कुछ क्लासेस मैं अभी यहाँ पे आपके पास लेकर आता रहता हूँ। सो आज जिस वेबसाइट की बात करने वाले हैं वो प्योरली उन लोगों के लिए है जो सिर्फ stock photography करना चाहते हैं, जो वीडियोस में काम नहीं करना चाहते। क्योंकि मुझे ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि सर हम लोग वीडियोस तो सेल हो ही जाती हैं, बट हमें सिर्फ फोटोग्राफी आती है, हम सिर्फ फोटोग्राफी में ही काम करना चाह रहे हैं। तो प्लीज़ हमें कोई ऐसी वेबसाइट बताइए जिसमें सिर्फ फ़ोटोज़ डालें और कुछ भी नहीं, ना वो वेक्टर्स हों ना वो वीडियोस हों, सिर्फ वो हों तो सिर्फ फ़ोटोग्राफ्स और सिर्फ फ़ोटोग्राफ्स। सो फ्रेंड्स, आपने एजेंसी का नाम तो पढ़ ही लिया होगा थंबनेल में। अब हम बात करते हैं उस पर काम कैसे करना है, वो चीज़ है कैसी, दिखने में कैसी है। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, बट जाने से पहले आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड को भी शेयर कर दीजिए। Let's get started. So friends, जैसे आपने देख लिया है, मैंने यहाँ पे गूगल पे Panthermedia सर्च किया है तो हमारे पास एक स्टॉक एजेंसी आ गई है, stock agency dot Panther media dot net. तो इसको क्लिक करते हैं और चलते हैं वेबसाइट की ओर विदाउट वेस्टिंग द टाइम. जैसे ही आप इस वेबसाइट पे जाओगे, ये आपको कुछ कुकीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए कहेगा, तो आप एक्सेप्ट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आप देख सकते हो इसमें कितनी अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ यहाँ पे आई हुई हैं और कुछ इसी तरह की फ़ोटोज़ ही हम लोग यहाँ पे डालने वाले हैं। ठीक है, तो बात करते हैं इस वेबसाइट के रिव्यूज़ की। तो चलते हैं इसके अबाउट सेक्शन में, जो कि हमें होपफुली नीचे ही मिलेगा। जी हाँ, ये रहा अबाउट सेक्शन। आप देख सकते हो ये कोई ज़्यादा बड़ी वेबसाइट नहीं है और इवन इसका इंडिया में भी ऑफिस है। आप देख सकते हो काफ़ी इसकी कंट्रीज़ में ऑफिसेज हैं और आपको जान के खुशी होगी इंडिया में भी डायरेक्ट नंबर दिया हुआ है, मोबाइल नंबर दिया हुआ है, इंडिया में भी इसका ऑफिस है। वैसे जो ये वेबसाइट है वो काफ़ी कंट्रीज़ में है, इन्होंने ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी हुई, बट हाँ इन्होंने दिया हुआ है अगर आप इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका से हैं तो आप sales India at the rate Panther media dot net के ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अदरवाइज़ आप normally sales at the rate Panther media dot net के ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। कॉन्ट्रीब्यूटर्स की बात करूं तो कॉन्ट्रीब्यूटर्स के लिए इन्होंने जो डिटेल्स दी हुई हैं वो जर्मनी की हैं। वेबसाइट भी डेफिनेटली जर्मनी के ही ऑनर्स होंगे इनके। ठीक है, बहुत ही यूनिक है और मेरी यहाँ पे सेल भी हो चुकी है मेरे एक्चुअल अकाउंट से। आज मैं आपको यहाँ पे डमी अकाउंट से एक नया अकाउंट बना के दिखाने वाला हूँ।
बात करेंगे अपने एक्चुअल अकाउंट की भी और सेल्स भी दिखाने वाला हूँ। सो, चलिए अपनी सेल्स के लिए अकाउंट बनाना शुरू करते हैं। अकाउंट शुरू करने के लिए नीचे दिया हुआ है फोटोग्राफर्स के लिए सेल इमेजेस। सेल इमेजेस पे क्लिक करते ही ये आपको कुछ इस तरह का पेज खुल के दे देगा जिसमें minimum thirty percent and minimum fifty percent share आपको इमेज मिलेगा। वो डिपेंड करता है सब्सक्रिप्शन पे। सब्सक्रिप्शंस हैं तो थर्टी परसेंट, इंडिविजुअल है तो फिफ्टी परसेंट आपको उसका शेयर मिल जाएगा। इसका अकाउंट बनाने के लिए आपको यहाँ पे कंट्रीब्यूटर पोर्टल आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके आपको नेक्स्ट पेज पे जाना है। नेक्स्ट पेज पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे लिखा आएगा लॉगिन एंड रजिस्टर। तो हम इस पे क्लिक करेंगे, हमें कुछ इस तरह का पेज ये निकाल के दे देगा। तो हमें आगे से दोबारा इस पे रजिस्टर करना है, रजिस्टर नाउ फॉर फ्री। इस पे क्लिक करते ही हमें एक नया पेज दे देगा जिसमें हमें user name, email, password, confirm password, country और मैं कौन हूँ, कस्टमर हूँ, फोटोग्राफर हूँ या दोनों हूँ, ये आपको सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे फोटोग्राफर ही सिलेक्ट करूँगा क्योंकि मुझे कस्टमर नहीं बनना है इनका, मुझे सेल करना है, मुझे यहाँ से परचेज नहीं करनी है। ठीक है, तो मैं ये फॉर्म भर के आपको नेक्स्ट पेज पे फटाफट से मिलता हूँ। सो फ्रेंड्स, जैसे ही आप यहाँ पे आप अपना रजिस्टर कर लोगे तो ये आपको दोबारा से लॉगिन करने को बोलेगा। तो यहाँ पे मैं करता हूँ लॉगिन। सो मैं ले आया हूँ अपने लॉगिन पोर्टल के अंदर जहाँ पे मेरी एक्चुअली अकाउंट इज लाइव। तो लिखा आ जाएगा your quick live is active for you. तो यहाँ पे आपका यूज़र नेम आ जाएगा और लिखा आएगा quick live is active for you. तो यहाँ पे आप अपनी फ़ोटोज़ को अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने का बेसिक मेथड सेम वही रहेगा आपका F T P। F T P मतलब एक्सपिक्स। एक्सपिक्स की वीडियो ऊपर आई बटन में लिंक में मिल रही है, प्लीज़ जाइए और उसको देख लीजिएगा और वही मेथड यूज़ कीजिएगा। ठीक है, चलते हैं अपलोड की ओर। जैसे ही आप एफ एफ टी पी से अपलोड करके आओगे वो यहाँ पे शो हो जाएंगी। अब बात करते हैं एफ टी पी से अपलोड करना कैसे है। This is the basic question. तो यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है send F T P access data पर मेल। तो ये आपको आपकी मेल पे एफ टी पी का एक्सेस डाटा यहाँ पे आपको भेज देगा। इस पर क्लिक करते ही आपको यूज़र नेम, पासवर्ड और आपको सर्वर का नाम मिल जाएगा। ठीक है, वो आप देख लीजिएगा। तो आप यहाँ से देख सकते हो, यहाँ पे इसने आपको आपका एफ टी पी डाटा दे दिया है। मैंने यहाँ पे आपका यूज़र, अपना यूज़र नेम छुपा लिया है। यहाँ पे आपको आपका होस्ट नेम मिल जाएगा और जो आपने पासवर्ड भरा हुआ है वही आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड भी मिल जाएगा। इससे आप अपलोड इजीली कर सकते हो। आप ये नहीं चाहते, आप चाहते हो कि आपका वेब अपलोड ही काम करे, तो उसके लिए आप यहाँ से वेब अपलोड कीजिए और अपनी फाइव फाइव के बर्स्ट में यहाँ पे जो साइज़ होगा एटीन हंड्रेड पिक्सल्स से लेकर 32 पिक्सल्स के बीच में, उसका फाइल का आप प्रॉपर जो कंटेंट है, टाइटल है, मेटा डाटा है, वो सारा भर के यहाँ पे डाल दीजिए और अपलोड का बटन फिनिश कर दीजिए और वो अपलोड हो जाएगी। अब ले चलता हूँ मैं अपने उस पेज की ओर जहाँ पे मैंने ये अपनी सारी फाइल्स बनी हुई हैं और मैंने आपको दिखानी है। तो चलते हैं उस पेज की तरफ। यहाँ पे आप माई इमेजेस में आएंगे। माई इमेजेस में जाते ही आपको यहाँ पे एक पेज दिखेगा जिसमें आपको आपकी सारी की सारी इमेजेस देखने को मिल जाएंगी। सो ये बहुत सारी इमेजेस हैं जो मेरी अप्रूव्ड हैं, अराउंड 3941 इमेजेस, जिसमें से इसने कुछ 137 इमेजेस को रिजेक्ट भी किया है। कोई इशू नहीं है, उसका रीज़न भी आपको डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा कि वो रिजेक्शन क्यों है, उसको आप सॉर्ट भी कर सकते हो। मैं अगर बात करूं तो देखिए इसने बताया है कि if you want to edit multiple images please add editorial images. इसको वो एडिटोरियल लेके चल रहा है, कोई इसमें लोगो होगा या कोई और इशू होगा, कोई दिक्कत नहीं। आप इसका जो कैटेगरी है वो सेट कर दीजिए और it's done, it will be get approved in a just couple of seconds. Clear? So अब बात करते हैं इसकी अर्निंग्स की। मेरी यहाँ पे अभी जस्ट अर्निंग शुरू ही हुई है। मैं आपको ले चलता हूँ मेन्यू में और रेवेन्यू ओवरव्यू में। मैं आपके दिखा दूं, यहाँ पे मेरी अभी 0.23 यूरोज़ यहाँ पे रेमुनरेशन बन चुका है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं ये कब हुआ था, ये थोड़े दिन पहले ही हुआ था। आप देख सकते हो मेरी ये इमेज कुछ देर पहले यहाँ पे मैंने 25 जुलाई को बनाई थी, उसका ये यहाँ पे डेट आ रहा है, ठीक है। और ये यहाँ पे सेल आउट हो चुकी है और मुझे ये 0.23 यूरोज़ मिल चुके हैं। ट्रांसफर्ड अभी नहीं आया है क्योंकि इसका एक थ्रेशोल्ड लिमिट है अप टू 35 डॉलर्स। जब ये हो जाए, सॉरी यूरोज़, जब ये हो जाएंगे तो ये मेरे अकाउंट में इसको भेज देगा। क्लियर? तो बहुत ही अच्छी वेबसाइट लगी होगी आपको, अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, इस पर काम करना भी शुरू कर दीजिए। सो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you very much, have a good day.